हेलो my dear friends, तो आज के इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mi लैपटॉप की सीरीज़ के बारे में, क्योंकि यहाँ पर जो वो ऑफिशियली चाइना में ये जो है वो नई सीरीज़ लॉन्च हो चुकी है जो कि Mi laptop Pro 14 और Mi laptop Pro 15 के नाम से। तो आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Mi laptop Pro 15 के बारे में, जहाँ पर आपको ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, आपको काफ़ी सारी ऐसी अच्छी चीज़ें देखने को मिलती है और वो भी काफ़ी ज़्यादा एक वर्थ और काफ़ी ज़्यादा एक इफेक्टिव प्राइस टैग में। तो क्या ये स्पेसिफिकेशंस है और कौन सा ये लैपटॉप आपके लिए लेना वर्थ है, तो इसी वीडियो में आपको जो है वो इस सवाल का जवाब डेफिनेटली मिल जाएगा। तो बस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखती रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं हम इसके बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन से। तो डिज़ाइन वाइज आपको सेम मैकबुक की तरह फील आने वाला है। बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जो प्रिसाइज डिज़ाइन रखी गई है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक आपको देखने को मिलता है। एल्यूमिनियम की बॉडी है, बहुत ही ज़्यादा कमाल की और बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगती है। जो 15 प्रो है वहां पर आपको 15.6 इंचेस की एक फुल एच डी प्लस की एक ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको जो है वो 600 नीट की ब्राइटनेस देखने को मिलती है और अगर हम इसके पिक्सल काउंट की बात करते हैं तो वो 3000 इंटू 2000 पिक्सल्स है। वही आपको इसमें 93% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी देखने को मिलता है। तो ओवरऑल मुझे काफी ज्यादा पर्सनली अच्छा लगा। 3.5K का डिस्प्ले है तो बहुत ही ज्यादा अच्छे कलर्स यहाँ पर आपको जो है वो प्रोड्यूस करके देगा। ओवरऑल देखने में काफी ज्यादा कमाल का और काफी ज्यादा एक सीमलेस लैपटॉप है। तो अगर हम अभी थोड़ी बहुत कॉन्फ़िगरेशंस की बात करते हैं तो कॉन्फ़िगरेशंस में आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर अगर मैं सिस्टम की बात करता हूँ तो सिस्टम में आपको इंटेल के चिपसेट देखने को मिलेंगे इस बार भी, बट काफ़ी ज़्यादा एक अच्छे और पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेंगे। इस बार आपको 11 जनरेशन के चिपसेट देखने को मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर दो अलग अलग वेरिएंट्स है। जो 14 वाला है उसमें आपको i5 और i7 दोनों का वेरिएंट देखने को मिलता है। और यहाँ पर अगर हम दूसरे वेरिएंट की बात करते हैं जो कि प्रो 15 है, वहाँ पर भी आपको i5 11 generation और i7 11 generation ये दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। आपके नीड्स के अकॉर्डिंग इसमें से कोई भी आप ऑप्शन जो है चूज कर सकते हो। अब इसमें ग्राफिक्स का क्या रोल है, तो ग्राफिक्स में आपको देखने को मिलता है एनवीडिया का एम एक्स फोर फिफ्टी वाला ग्राफिक्स कार्ड जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और आपके जो ग्राफिक्स वर्क होते हैं वो ईजिली यहाँ पर हैंडल कर सकता है विदाउट एनी इश्यूज। तो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी बात है। प्लस अगर मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगा जो 14 प्रो है वहाँ पर आपको 14 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलती है। वो एक नॉर्मल डिस्प्ले है फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ, बट वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले है एज कंपेयर टू 15। तो overall display quality, design quality काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। पावर में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे लैपटॉप्स है। इसमें आपको ग्राफिक्स का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। हालांकि जो आई फाइव वेरिएंट है वहाँ पर आपको ग्राफिक्स जो है वो ऑप्शनल है, बट आई सेवन में आपको ये ग्राफिक्स डेफिनेटली देखने को मिल ही जाएगा। प्लस अगर हम यहाँ पर रैम और स्टोरेज की बात करते हैं तो दोनों ही लैपटॉप्स में आपको सिक्सटीन जीबी की रैम देखने को मिलती है, बट ये रैम फिर से एक्सपांडेबल नहीं होगी।
जैसे कि हमें लास्ट टाइम पे जो भी Mi के लैपटॉप से उनमें भी हमें एक्सपांडेबल स्टोरेज और रैम जो वो नहीं मिल रही थी, तो इस बार भी वही सिनेरियो है, no expandable RAM, no expandable SSD storage. SSD में आपको 512 GB की SSD storage है जो कि बहुत ही ज़्यादा इनफ है और मुझे लगता है डिसेंट है, बट अगर आपको फिर भी एक्स्ट्रा चाहिए होगी तो आप एक्सटर्नली यूज़ कर सकते हो। पोर्ट्स में आपको सभी तरह के पोर्ट्स रिटेन किए गए हैं, टाइप सी प्लस इंक्लूडिंग इस बार थंडरबोल्ट जो पोर्ट है उसको भी इंक्लूड कर दिया है, तो वो बहुत अच्छी बात है। 3.5 mm का हेडफोन जैक भी यहाँ पर है, तो आप इजीली इसको एक्सेस कर सकते हो। प्लस यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा इसके बैटरी के बारे में, तो यहाँ पर आपको 100 वॉट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो वो भी एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। और यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा, ऐसा कंपनी क्लेम करती है। प्लस इसमें आपको विंडोज़ 10 का प्री इंस्टॉल सपोर्ट देखने को मिलेगा जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आता है। यहाँ पर कोई भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की सर्विस आपको नहीं मिलती है, तो आपको एक्सटर्नली यहाँ पर जो वो ऐड करनी होगी। तो ओवरऑल बस यही कुछ सिनेरियो है। अब बात करेंगे इसके प्राइसिंग के बारे में। जो प्रो 14 है उसकी जो बेस प्राइस है वो 5299 युआन है, यानी कि अगर हम इसको इंडियन प्राइस में अगर कन्वर्ट करते हैं तो लगभग 60,000 की प्राइस टैग इसकी जो निकल के आ जाती है। वही अगर हम इसके जो प्रो 15 है उसकी अगर हम बात करते हैं तो वो 6400 युआन है, तो तकरीबन ये जो है वो यहाँ पर 72,620 रुपीज़ निकल के आती है इंडियन प्राइस में अगर कन्वर्ट करते हैं तो। तो मुझे लगता है इस प्राइस टैग में ये अगर लैपटॉप मिल रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्राइस टैग पे आ रहे हैं, और मे भी इंडिया में ये थोड़े कम प्राइस टैग पे आ सकते हैं, क्योंकि जितने भी बार ये जो Xiaomi के प्रोडक्ट्स है वो इंडिया में आते हैं तो कंपेयर टू चाइनीज़ प्राइस यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा एक एडजस्टेबल और काफ़ी ज़्यादा एक अफोर्डेबल प्राइस देखने को मिलते हैं, और आते ही आपको कुछ भी डिस्काउंट्स यहाँ पर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। तो सेल जल्दी स्टार्ट होने वाली है, बस आप उसकी राह देख सकते हैं। बाकी अगर और कोई भी डिटेल चाहिए तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ऐसे मेरे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों आज का इस वीडियो देखने के लिए।